Tasty Home Food में आज हम लोग आटे की नमकीन बनाएँगे। इसमें कोई भी हम मैदा का इस्तेमाल नहीं करेंगे। जो भी हम बनाएँगे सिर्फ आटे से ही बनाएँगे। आप नमकीन तो बहुत खाए होंगे, पर एक बार आप इस आटे की नमकीन बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी नमकीन बन करके तैयार होती है। देखिए इसके आवाज़ से ही आपको पता चल जाएगा कि कितने करारे बना है। आपको मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए अंदर से बिल्कुल भी बहुत अच्छे से पक चुके हैं, बहुत ही करारी नमकीन बन करके तैयार हुए हैं। तो चलिए हम लोग बिना देर किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। एक बर्तन में हम आटा चाल के ले लेंगे, उसमें हम थोड़ी सी जवाइन और मंगरेला ऐड करेंगे। स्वाद के अनुसार उसमें हम नमक ऐड करेंगे। एक कटोरी में हम घी गरम करके रख लिए हैं, इसमें हम घी ऐड करेंगे मोयम के लिए। अब इसको हम दोनों हाथों से अच्छे तरीके से मिलाएंगे, जिससे घी है वो अच्छी तरीके से मिल जाए। इस तरीके से आप रगड़ करके अच्छे तरीके से दोनों हाथों से मिलाएं। इससे पूरे घी जो है पूरे आटे में अच्छे तरीके से सेट हो जाएगा। इस तरीक़ा से हम मुट्ठी बांध के आटा को देखेंगे, अगर आपका गोला बन जाए तो आप जानें कि मेरा मोम बिल्कुल राइट पड़ा हुआ है, बिल्कुल सही परफेक्ट। इस तरीके से आपका गोला नहीं बने तो उसमें हम थोड़ी सी घी और डाल देंगे, लेकिन हमारा आटा बिल्कुल परफेक्ट पड़ा हुआ है इसमें हम। अब हम हल्का गर्म पानी यूज करेंगे इसमें। अभी इसका हम आटा अच्छे से गूँथ लेंगे। थोड़ा इसका आटा कड़ा होता है। बिल्कुल मेरा आटा गूँथ करके तैयार हो चुका है। इसको अब हम 15 मिनट के लिए सेट होने के लिए इस आटे को हम रख देंगे ढक के। अब 15 मिनट हो चुके हैं, हम अपने आटे को खोल के देख लेते हैं। देखिए बिल्कुल ही आटा आपको सॉफ्ट नज़र आ रहा होगा। अब इसका हम एक गोला तैयार करेंगे। इसको हम रोटी की तरह बेल लेंगे। और इसमें हम चाकू से लंबे लंबे कट लगाएंगे। आप किसी भी आकार में काट सकते हैं जैसे आपको पसंद हो, लेकिन मैं इसको लंबे लंबे आकार में ही काटूंगी। एक कढ़ाई में मैं ऑयल भी इधर गर्म कर चुकी हूँ। इधर मैं कटिंग भी करते जाऊंगी।
एक एक नमकीन इस तरीके से अलग से निकाल लेना है। इस तरीके से हम निकाल निकाल के रखते चले जाएँगे। जब मेरी ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हम डालते चले जाएँगे। एक नमकीन हम इसमें डाल के पहले चेक करेंगे। देखिए हमारी ऑयल बिल्कुल गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम बाकी नमकीन भी डालते चले जाएँगे। जब हम नमकीन डाल लेंगे तो बिल्कुल इसको हम हल्के हाथों से इसको हम हल्के से चलाएँगे, जिसे तेल में चारों ओर से फैल जाए। थोड़ी देर इसको हम पकने देंगे। बीच बीच में इसको हम चलाते रहेंगे। अब हमारी नमकीन जो है बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने लगी है। देखिए बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। बहुत ही सुंदर कलर आया है देखिए। आप मेरे चैनल से नए जुड़े हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबा लीजिए ताकि जो आने वाली वीडियो हो आप तक पहुँच सके। इस प्रकार हम अगला जो नमकीन काट के रखे थे उसको भी हम कढ़ाई में डालते चले जाएँगे। अब मैं आपको नमकीन दिखाती हूँ। देखिए हमारी नमकीन कितनी अच्छी से बन करके तैयार हुई है। आपको मैं एक नमकीन तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से बिल्कुल भी पक चुकी है। देखिए बहुत ही अच्छी नमकीन बन करके तैयार हुई है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।